नमस्कार जगत गुरु भगवान श्री कुरुष्ण जी के चहणों में कुरुत गैता पुर्वक वन्दन करता हूँ सनातन संस्था एवं हिंदू जनचागूरूती समिति के और से धर्मसवमात के इस विशेश कारेक्रम में मैं कारतिक सालूम के आप सभी का हारदिक स्वागत करता हूँ बंदू पिछले कुछ दिनों से हमने धर्मसमवात के इस कारेक्रव में हमारी प्राचीन शिक्षा व्यवस्था के बारे में हम जानकारी ले रहे हैं इसमें हमने हमारे जो प्राचीन विश्व विद्याले है, नालंदा है, तक्षशीला है, वल्लबी है और ऐसे अनेक विद्यापिठों के बारे में, विश्व विद्याले के बारे में हमने पूरी जानकारी समझ कर ली। इसलामी आकरांताओं ने हमारे इस प्राचीन विश्व विद्याले की किस प्रकार से विद्वोन सकिया और हमारे ग्रंथ जला दिये, ये हमने जानकर लिया, और उसके उपरान अंग्रेज जब हमारे देश में आये, तो अंग्रेजों ने हमारी प्राचीन शिक्षा व्यवस था हमारे उपर थोब दी और उसी के कारण आज हम देख रहे हैं वर्तमान में हमारा कितना बड़ा नुकसान हुआ है इसी के संदर में हाज हम कुछ जानकरी आज के इस धर्मसवाद में समझ कर लेने वाले हैं मैकॉले शिक्षा पद्धती किस प्रकार से आई और उसने हिंदू संस्कृती का किस प्रकार से नुकसान किया हिंदू का नुकसान किया हमारे युवा पिड़ी का नुकसान किया ये आज हम आज के धर्मसवाद के सत्र में समझ कर लेंगे हमारे साथ हिंदू जनजागुरुती समिती के राश्च्रीय मार्गदर्शक सद्गुरु डॉक्टर चारुदत्त पिंगले जी उपस्तित है नमस्कार सद्गुरु डॉक्टर पिंगले जी सद्गुरु डॉक्टर पिंगले जी इतिहासकार माननिय धर्मपाल जी ने प्राचीन भारतिय शिक्षा व्यवस्था के बारे में विस्तुरुत संशोधन किया है उन्होंने अपने पुस्तक में क्या-क्या बताया है तता किस प्रकार से अंग्रेज शाशकों ने भारतिय शिक्षा व्यवस्था को द्वस्थ किया तो इसके बारे में भी आप हमारे दर्शकों को विस्तुरुत से बताए माननिय धर्मपाल जी यह मूलता गांदी जी के अच्छे अनुयाई थे तता अवे एक जाने माने भारत के इतिहासकार भी थे और गांदी जी ने जब उनको बताया था कि भारत के शिक्षा व्यवस्था के संदर्ब में आप बिटिश लैबरे में जाकर उनके ही जो यहां से आवाल जाते थे उसका आद्देन करके आप भारती शिक्षा व्यवस्था पर एक किताब लिखिये तो उसके बाद इतियासकार धर्मपाल जी ने उसके संदर्ब में शोधकारे किया था और एक किताब लिखी थी रमणी अवरुक्ष अठ्रावी शताब्दे में भारती शिक्षा जिसका मूल नाम दा ब्यूटिफिल ट्री दा इंडिक एजुकेशन इन एटीन सेंच्यूरी यह उनका मूल पुस्तक है उस पुस्तक में जो तथ्य हमारे सामने आते है वो अत्यनतर विश्मयकारी है और यह जो जूटा इतियास हमें बताया जा रहा है उसका पुर्णा परिपेक्षय ही बदलने वाला है क्योंकि उनके पुस्तक में उनों ने संदर्ब दिया है कि तातकालिक समय में जो मदरास प्रांध के गवरनर है तो इन्होंने 1822 में एक जो सर्वे किया था और उसके आदार पर एक जो रिपोर्ट बनाई थी और जो उन्होंने ब्रिटिस संसत को भेजी थी तो ब्रिटिस सरकार को 1826 में सोपी गई इस रिपोर्ट में बहुत दिल्चस बाते सामने आई और भारतिय प्राचीन शिक्षा व्यवस्ता की व्यापकता उसकी प्रगलबता और उसके जो अच्छे परिणाम है यह दर्शाने वाली वो रिपोर्ट थी इस रिपोर्ट में उन्होंने लिखा था कि जो मदरास प्रांत है ततकालिक मदरास प्रांत की जो व्यापती थी वो वरतमान समय का आंध्रप्रदेश वरतमान तमिलनाड वरतमान केरला एवं वरतमान जो करनाटक है उसका कुछ जो भाग था यह सब भाग मिला कर उस समय का मदरास प्रांत का क्षेत्र था थामोस मुंद्रों ने लिखा था कि उस समय मदरास प्रांत में कुल 12,498 स्कूल और कॉलेज़ उस समय कारेन्वित थे यानि जब अंग्रेज जोने भारत पर करीब करीब बहुसांग के भारत के प्रांतों पर चाहे संदी द्वारा हो या प्रत्यक्षप उनका एक आधिपत्य स्थापित करने का प्रयास हुआ था तो उस समय केवल मदरास प्रांत में ही 12,498 स्कूल और कॉलेज़ कारेन्वित थे उस समय मदरास प्रेसिडेंसी की जो कुल जनसंक्या है उसके संदर में थॉमस मुद्रों ने कहा था कि वह एक करोड 28,50,941 थी याने अगर जनसंक्या के अनुपात में अगर हम उस समय विद्याले और कॉलेज़ उसकी अगर हम अनुपात देखते है तो एक हजार वेक्ति के पीछे एक स्कूल अत्वा कॉलेज उस समय कार्यामित था 1901 में जो जनगणना होई थी उस जनगणना में जो भारत के साक्षरता का जो अनुपात निकला था वो केवल 5.31 प्रतिशती था जो अत्यांत कम था 1901 में जो जनगणना होई थी साक्षरता का एक आउसतम दर था वह केवल 5.31 इतना ही था यह अत्यांत कम था 1822 के आसपास भारत में सतान में प्रतिशत साक्षरता थी उसके तिलना में 1901 में केवल 5.31 तक रहे गई है तो इसके संदर में कुछ चार्ट और आकड़े भी आप स्क्रीन में देख रहे हैं तो धर्मपाल जी ततकलिक प्राचीन और पारमपारिक शिक्षा वेवसाय के बारे में अपने पुस्तक में बताते हैं कि प्रत्य गाओ के मंदिर से एक पाटशाला या स्कूल जुड़ा होती थी और वहाँ पर आसपास के सभी समुदाय के बच्चे अध्यन हेतु जाते थे इसके अलावा जहां मंदिर सम्रुद्ध थे वहां सम्रुद्ध मंदिरों में अकाड़मिया थी और यहां अकाड़मिय में अधिक उन्नत विश्यों का अध्यन अध्याबन किया जाता था एक महाविद्याले के तोर पर वहां पर कारे किया जाता था पुरा तत्व विज्यों थे आर नागा स्वामी उन्होंने उन्नत शिक्षा उसमें कैसे दी जाती थी इसके संदर में जो कुछ प्रमान प्रस सुथ किये थे उसका भी उन्होंने वहाँ पर संदर बदिया हैं और नागा स्वामी ने काचिंपुरम जिल्ले में उत्तिरामपूर में संदर बदबा का जो मंदिर हैं उस मंदिरों के दिवारों पर जो दस्वीश शताब्दी की जो शिलालेख है δो लिखे गये आते उनको उन्होंने खोच कर निकाला और उसपर स्वश्टता से लिखा है कि वहाँ उससमें कैसे स्कूल कार्यामित्य कैसे कॉलेज कार्यामित्य उनका प्रशासन कैसे था उसका संपूर्ण वर्णन ही शिला लोकिके उपर लिखा हुआ मिला है यह मंदिर पल्लव शासन में ईस्वी 750 के आज-पास बनाया गया था और वैदिक महाविद्याले के प्रशासन के अनुसार और सम इसलिए भी उस समय यह निर्दारित किया गया था कि महापर जो भी शिक्षा देने वाला शिक्षक है अध्यापन करने वाला शिक्षक है वह उस गाव का मुल निवासी नहीं हो सकता है याने केवल शिक्षा प्रणाली थी ऐसा नहीं तो सुद्रुड शिक्षा हो शिक्षा में भाहि भतिशा वाद ना हो उस पर एक अधिकार जमानी की प्रक्रिया ना हो इसलिए शिक्षक उस गाव का मुल निवासी ना हो इस प्रकार के कुछ नियम भी उन्होंने बनाये थे शिक्षक कैसे होना चाहिए इसके संदर में जो उन शिलालोगों में हमको उल्लेट मिलता है उसमें यह कहा गया है कि शिक्षक को वैकरण और विविन्न दरशनों का ज्यान होना आवशक है शिक्षक जो है वो तरकशास्त्र और वित्पत्ती शास्त्र में भी निश्नान्त होने की आवशकत है उसमें तद्नी ही होना चाहिए और इन सब गुणों के अलावा शिक्षकों ने कम से कम एक वेद का अध्यान करना आवशक था ऐसे निकशी उन्होंने शिक्षक बनने के लिए बनाए थे शिक्षक के संदर में और जो उन्होंने जो बाते बता है उसमें शिक्षक को गणिती जोतिशा आना आवशक है उसको फल जोतिशा भी जानना आवशक था याने आज के अगर परिपेक्ष में हम शिक्षकों के अगर पूर्तता अगर देखते हैं तो उस समय शिक्षक बनने के लिए जो भीत आरता था थी वो कई अधिक कठीन थी ऐसे हमें ध्यान में आता है और उस शिक्षा पद्दिती का एक रोचक पहलू जो सामने आया है तो वो सबसे महत्वका पहलू है कि शिक्षक को शुरुवात में जब उसको नियुक्त किया जाता था तो उसको आजीवन या लंबे काला वजदी के लिए नियुक्त नहीं किया जाता था किम्ब होना उसको केवल तीन वर्ष के आउधी के लिए नियुक्त किया जाता था और तीन वर्ष के अंत में उसका मुल्यांकन किया जाता था कि उसका आध्यापन का कारे कैसा है वो योग्य कर रहा है या नहीं और इसके आधार पर उसका कारेकाल बढ़ाया जाने का प्रावधान उनके इसमें था, आज जैसे वरतमान शिक्षा वेस्ता में एक बार आपको अपटमेंट मिल गया कि अब आपका आधिकार हो गया कि आप रिटायर नहीं होते, तब तक आप भलाई सिखाएं, ना सिखाएं होने के कारण और अच्छे शिक्षक बनने हैं तो निरंतर उनके अपग्रेडेशन आवशक होने के कारण, अस्थाई नियुक्ति तीन साल के होने के बाद ही उनका आवलोकन करके फिर उनको आगे की नियुक्ति दिये जाती थी, तो इससे हमें यही समझ में आता है कि प्रा युग्य थी, यह दोनों बाते हमें समझ में आती, और इसलिए पूर्वकाल में हमारी पारंपारिक शिक्षा प्रणादी में तीन वर्ष के लिए नियुक्ति मिलने के बाद अगर उसको शिक्षक को लगता है कि मेरी नियुक्ति आगे भी शुरू रहना चाहिए, बढ़न अवशक्ता और इसलिए हमारी पारंपारिक शिक्षा वेवस्ता थी, जिसमें गुरु शिक्षा ऐसा नाता निर्माण होता था, उसकी जो फलोत पत्ति थी वो वर्तवान शिक्षा से कई अधिक है ऐसे, अभी भी हमें ध्यान में आता है, अब शिक्षकों की जो आजिवी क है, उसका प्रबंद, उस गाओ या परिसर के गाओ के जो प्रभुद्द लोग है, उनी के द्वारा किया जाती थी, ततकालिक समय में जो ब्रिटिश शिक्षा अधिकारी वहाँ पर कारे कर रहे थे, उनको अंदर से यह बात पता थी, कि ब्रिटिश जो उनकी नीती भारत म लागू कर रहे है, यह उनकी जो शिक्षा नीती है, वो भारत की स्वदेशी शिक्षा नीती के विनाश का कारण बनेगी, उसकी पूर्ण कल्पना ब्रिटिश अधिकारियों को उस समय थी, यह हमें जान कर लेना आवशक है, अंग्रेजी शिक्षा या अंग्रेजी आटि, यह भारतीयों में एक मद्यमवर्ग बनाने की प्रक्रिया थी, मद्यमवर्गिय नौकरी-oriented या एक सीमित आय और एक निश्चित आय, इस विचार से औरिएन्टेड एक जो मद्यमवर्गिय समाज है, वो निर्मान करने का एक साधन था, और यह जो मद्यमवर्ग बन वो अंग्रेज जो भारत ने तो पूरे विश्व में जो शासन करना चाहता था तो उनकी शासन प्रणाली कार्यानेद रखने के लिए उनका शासन चलाने के लिए यह मद्यमवर्गियों पीडि सहाय अता करेगी इस उद्देशा से उन्होंने यह निती लागू किया था दर्मपाल जी ने जो एक समकालीन दस्तावेच का संदर्बद देते हुए एक बात स्पष्ट किया था कि अंग्रेजों ने स्कूलों की फीज इस हद तक बढ़ाई थी कि जो स्कूलों की कक्षाओं की परिस्थिति को देखते अत्यंत असामान्य थी सर्वसामने लोग या जो गरीब लोग थे उनको यह फीज देना ही बड़ा मुश्किल या कटिन हो गया था और इसके कारण यह जो एक मद्यमवर्गिय समाज था जो केवल कलरिकल ही जौब करने के लिए अंग्रेजे को सहाय गूद बनने वाला था यह मद्यमवर्गिय समाजो यह जो गरीब लोग थे यह अपने आप इस शिक्षा से धिरे-धिरे दूर होने लग गए भारत में साक्षरता का प्रमान कम होने लग गा और यह जो शिक्षा से दूर जाने वाला जो समाज था वो अंग्रेजो के लिए अभी उन्होंने मजदूरी का काम करना शुरू कर दिया था तो ऐसा स्पष्ट उल्ले धर्मपाल जी ने संदर्ब के सहित अपने पुस्तक में दिया है अंग्रेजो की यह जो नहीं शिक्षा प्रणाली थी उसने भारत में अंग्रेजियत को बढ़ावा दिया अंग्रेजियत को बढ़ावा देना है ने स्वधर्मप, स्वधसंस्कृति, स्वधतंत्र जोता, स्वधशिक्षा, स्वधन्याय यह सब प्रणारी से दूर जाके अंग्रेज जो कुछ कर रहे है वह योग गया है और उसका गुणगान करना यह वृत्ति भारती लोगों के मन में बढ़ना शुरू किया इससे क्या हो गया कि भारती समाज में जो उनकी स्वृति थी अपने पारंपारिक शिक्षा के संबन मे हो इत्यास के संबन में हो अपने गवरोशारी परंपरा के संदर्व में हो धर्म संस्कूरूति के संबन में हो यह स्वृति ही भारती मन से मिटाने का कार्या अंग्रेजों ने इस माध्यम से किया है और इसी कारण आज हम भारत में देखते हैं कि बहुत से जो स्वयम को सेक इसके बारे में कहते हैं कि इसके लिए हमेशा भारत को अंग्रेजों के प्रति खुर्तग्यता होना चाहिए प्रत्यक्ष में पश्चिम में जो ड्यूक है जो जॉर्श टाउन है बाइलर है या नोट्रेडम है ऐसे जो कुछ विश्वविध्याल है जो इसाई चर्च द्वारा चलाए जाते है उनीका ही वे एक प्रकार से गुणदान करने में वैस्त रहते हैं परन्तु इसी प्रकार सम्रुद्ध भारतिया मंदिर भी अपने स्वयम के विश्वविध्याल है भारत में बना सकते थे जो अंग्रेजों ने अपने क्षेत्र में किया उसी तरह से भारत के जो प्रक्यात मंदिर थे उनके चाहिए चत्र में भारतिया पारमपारिक अधियात धार्मिक अधिनियम बनाकर उन अधिनियों के द्वारा हिंदों की मंदिरों की भूमी और संपत्ती ही जब्त कर लिया था और मंदिरों की भूमी और संपत्ती ही अंग्रोजों ने जब्त करने के कारण मंदिरों के चाया चत्र में पारमपारिक शिक्षा प्रणाली द्वारा संचलित हो ऐसे ना तो विद्याले चल पाए ना तो विशोविद्याले चल पाए तो एक तरह से हमारी प्राची शिक्षा परंपरा को ध्वस्ट करने के लिए ये अंग्रेजों ने कैसे कैसे कानून बनाये थे कैसे कैसे शडेंद्र रचे थे उसका परदा फार्ष धर्मपाल जी ने अपने इस पूस्तक में किया है और इसलिए धर्मपाल जी के इस पूस्तक का अत्यंतर ध्यानपूरों का अध्यान करना सभी को आवश्चक है अंग्रेजों ने तो यह किया कि हमारे मंदिरों की भूमिय और संपर्ति जब्ट करके मंदिरों को कंगाल किया और मंदिरों के माद्यम से ना तो हिंदों को धर्म शिक्षा मिले या मंदिरों के माद्यम से ना तो पारंपारिक शिक्षा पद्धती के स्कूल या विश्व विद्ध्या लाई चले यह तो अंग्रेजों ने शेड़ेंतर पूर्वक किया ही था परन्तु भारत के स्वतंत्रता के उपरांद 1951 में मंदिरों को जो भारत के सेकुलर स्वरकार द्वारा नियंत्रित करने के संदर में जो अधिक कठोर कानून बनाए गए वह अंग्रेजों के ही कदमों पर पदचिनों पर चलने का संकेत देते हैं और इसलिए बार-बार यही कहा जाता है कि अंग्रेज यहां से जाने के बाद उन्होंने भारत की सत्ता अपने पिट्ठू या जो अंग्रेजों का लंगुल चालन करने वाला जो एक भारत में समाज था ऐसे काले अंग्रेजों के हाथ में सोप कर गए थे यह जो बार-बार आरोप होता है तो उसकी पूष्टी यह कानून करता है कि 1951 में फिर से जो स्वतंतर भारत में कटोर कानून बना के मंदिरों की संपत्ति और भूमी या मंदिरों का कंट्रूल करने की जो प्रक्रिया सर फार-बारत का नुकसान किया है हूँ कitsu ज्त्ति अदिक ज्यादा यह हमें समझ में आता है हमारे लिए कितनी शर्मणाक बात है वह है कि भारत के जो हिंदों के मंदिर है वा सेकुलर राज्यवद्वारा चलाए जा रहे एक सेक्ष की व्याक्या करते समय वह कहते कि जो धर्म को नहीं मानते हैं, जो धर्म निरपेक्ष है, जो पंतनिरपेक्ष है, या धर्म के लिए जो धिरोत करते हैं, और दूसरी तरफ सेकलरिस्म के नाम पर ही हिंदू की मंदिर यह शासन नियंतरित करके चला रही है, यह सबसे बड़ा दुर्भाग गया है, इसमें एक जो भेदभाव की जो बात है, इसमें जो डिस्क्रिमिनेशन की बात आती है, कि यह जो सेकुलर शासन हिंदों के मंदिरों को नियंतरित करता है, हिंदों के मंदिरों की भूमी और संपत्ति को नियंतरित करता है, दूसरी तरब यह सेकुलर जो शासन है, वह ना तो मस्जित को नियंत्रित करता है ना तो मस्जिद की भूमी और संपत्ति को जब्त करता है ना चर्च को नियंत्रित करता है ना तो चर्च की भूमी और संपत्ति को नियंत्रित करता है और इसलिए ऐसा कहा जाता है कि आज भारत सरकार और रेलवे के बाद अगर किसी के कंट्रोल में सबसे अधिक भूमी और संपत्ति है वो तो एक चर्च के और दूसरे वगबोर्ड के हाथों में ऐसे कहा जाता है तो स्वतंत्र भारत में अब हिंदु कंगाल है हिंदु मंदिर कंगाल हो रहे हैं एक तरह से वकबूर्ड या चर्श संस्ता है भूमिया और संपत्ति से फले फूल रहे हैं और दूसरी तरफ सरकार केवल हिंदु मंदिरों पर ही दड़पने का काम कर रहे हैं तो यह जो एक भेदभा हो रहा है तो धर्मपाल जी ने जो गोरे अंग्रजों की शडंतर के बार कि विए उसको सही व्यक्यानित पहले करने के आवश्क्ता है यह सेग्रुदन शब्दव को हटा कर भारती सविधान में हम हिंदु धर्म, संस्कृती, परंपरा और उसके गवरवशाली इतियास को सौरक्षित करते ऐसे सविधान में अधिकृत तोर बिलाने की आवश्रक्ता है इसके लिए भारत को हिंदु राष्ट बनाने की अभियान को शुरू रखने की आवशक्ता है और इसके लिए हम सभी को एकत्रित आके यह अभियान आगे बढ़ाने की आवशक्ता है तो अभी हमने देख रहे थे कि यह सोतंद्र भारत के जो काले अंग्रेज है जो लगते तो हमारे ही है प्रिंदु जिन्हों ने हिंदु मंदिरों को द्वस्त करने की प्रक्रिया शुरू किया तो हमें यह जानने की आवशक्ता है कि जब तक हिंदु के मंदिर यह सेकुलर शासन द्वारा शासित और प्रशासित रहेंगे तब तक मंदिरों के द्वारा हिंदुओं को उनको जो सरोभोमिक शिक्षा धर्मशिक्षा पारमपारिक शिक्षा इसकी वेवस्ता करना हमारे मंदिरों को सम्मव नहीं होगा और इसलिए जो पुरातन काल में मंदिर एक हिंदों की शिक्षा और धर्मशिक्षा के केंद्र बने थे आज वो एक मोज मजा या राचकार्णियों की हित या सरकार के हित को सवरक्षित करने वाले बने हैं यह एक बड़ी वीडम बना हम अभी देख रहे हैं यदि भारतिय संस्कृति को विश्व प्रक्रिया में अपना प्रक्रुतिक स्थान खोजना है अपना गवरोशाली स्थान धुणना है या आपने आपको विश्व गुरु के रूप में देखना है तो सर्व प्रतम हमारे के माध्यम से सर्व प्रतम धर्म शिक्षा कैसे मिले शिक्षा व्यवस्ता समाज की कैसे निर्माण हो बच्चों के लिए बाल संसकार धर्म संसकार कैसे हो गुरुणियों के लिए तिवार कैसे मना है सोला संसकार कैसे मना है ऐसले कि देने दिन जीवन में जो कुछ वरत ति योजना बनाते नहीं और मंदिर ये आसपास के लोगों के दिशादर्शन का केंद्र जब तक बनता नहीं तब तक भारत विश्वगुरु बनने के स्थिति में नहीं जाएगा इससे क्या साध्य कर सकते हैं इसे हम केवल भारत की कलात्मक और धार्मिक परंपराओं के ही लिए नहीं तो बलकि जो आधनिक विज्ञान है प्रवद्यकी की है या समाज के जो समकालीन समस्या है समाज के समकालीन जो आवश रखता हैं उसके प्रती हमारे मंदिर और मंदिर के माद्रें से जो विश्व विद्याले है वह एक आधार समब करके दिर्माण होके हिंदू समाज के या ह हमारे भारत के विकास में उसकी मदद मिलेंगे और इसलिए धर्मपाल जी ने यह जो अंग्रेजों के शेडेंटर का परदाफाश अपने इस पुस्तक में किया है तो इस पुस्तक का आध्यन सबसे पहले हम सबको करना आवशक है अंग्रेजों के यह धूरतता से बना हुए शेडेंटर को समझ कर भारतिय राज्य करता हो भारतिय प्रशासनिक अधिकारी भारतिय नैक्षेत्र के अधिकारियों को यह सब सत्य जानकर इस शेडेंटर को दूर करके भारतिय परंपराओं को स्थापित करने के लिए एकत्रिता कर योगदान देनी क्या हो शकता है केव प्रशार्षकृSoft परिवर्थन नहीं तो एक सामाजीक और राष्षक काबिवड्यों कि माध्यम से भारत कि गौरोशाली परंपरा पुनग प्राप्त करने के लिए हमको एक नए अभियान भारत को सुराज बनाने के अभियान को शेंगली के आवश्च लगता है मैं आप सभी दर्शकों को यह आवान करना चाहता हूँ कि जो जो इस कारे से जुड़ना चाहते हैं कानूनी, सामाजिक, आरतिक या प्रभोधनात्माद जो जो कारे में आप जुड़ना चाहते हैं तो आप अपना नाम, नमबर, कमेंट बाक्स में जरूर लिखिए किस प्रकार से योगदान देना चाहते हैं, किस प्रकार से सहवागी होना चाहते हैं अब आप उसमें लिखे हम जरूर आपको संपर करेंगे और आगे का अभियान हम चलाएंगे तो कारतिक जी इस तरह से हम सभी को इस कारे से जुड़ने के आवर्शक्ता ऐसे मुझे लगता है सद्गुरू डॉक्टर टिंगले जी आपने अभी जो हमें मारगदर्शन किया तो उससे हमें ये सभी को पता चलाओगा कि माननिय धर्मपाल जी ने जो शोधकारिय किया था उन्होंने जो अपनी पुस्तक लिखी थी उसमें जो रेफरेंसेस है जो कुछ जानकारी है तो महाँ पर हर एक जाती के हर वर्ण के व्यक्ति को शिक्षा व्यवस्ता उपलब्द की जाती थी ये इतिहास जो है कि आज हिंदूों से कहीं पर तो चुपाया गया है और गलत इतिहास हम पर थोपने का प्रयास किया गया है तो आज हमें ये सत्य बात हमें ध्यान में आई हो और हमारा ये जो यूट्यूब चानल है इसे भी आप अवश्य सब्सक्राइब कर सकते हैं कि मैं आप सभी से निवेधन करना चाहूंगा इस धर्मसावमात की सत्र को मैं आगे लेकर जाता हूं मेरा अगला प्रश्ण गुरू डॉक्टर पिंगले जी ऐसे था कि आज की करने के लिए क्या कार्य किया इसके बारे में भी आप हमारे दर्शकों को बताएं जी कार्तिक जी मुझे ऐसे लगता है कि जैसे पुरातन काल में हमारे जो यग्याग होते थे और उसमें राक्षस आके विगने डालके उस यग्य को धस्त करने का प्रयास करते थे उसी तरह से भारत की जो प्राचन पारंपारिक शिक्षा प्रणाली थी जो अत्यनते उच्च कोटी की थी और जो अंग्रेजों के राचकाज में बाधा बन रही थी तो हमारे जो शिक्षा का ग्यान यग्य शुरू था उस ग्यान यग्य में विग्न डालने के लिए ग्यान यग्य को जो धस करने वाला जो अधुनिक काल का अगर कोई राक्षस है तो वो टीबी मेकलो नाम का अंग्रेज कृष्ण मिशनरी यह एक राक्षस था और उसने भारत के प्राचीन प्रारम पारिक जो शिक्षा पद्धती थी उस शिक्षा यग्य को धस करने का पाप और प्रयास किया था ऐसा कहने में कोई शंकानी ऐसे मुझे लगता है यह जो टीबी मेकलो नाम का जो अंग्रेजी मिशनरी राक्षस था उसका पूर्ण नाम थॉमस बैबेंग्टन मेकॉले ऐसा था इसका जन्म 25 अक्तुमबर 1800 में हुआ था तता उसका मृत्यू 28 दिसंबर 1869 में 1859 में हु यह जो मेकलो नाम का राक्षस था वह भारत में गवर्णर जन्रल के विधी सदस्य के रूप में आया था यहने लौ मेंबर के रूप में भारत में आया था ब्रिटन में 1830 में वह पहली बार महा पर मेंबर ओफ पार्लियमेंट यहने एक सांसद बना था 1832 में उसे बॉर्ड ओफ कंट्रोल का भी सदस्य बनाया गया था यह बॉर्ड इस इंडिया कंपणी के डारेक्टरों को दिशा निर्देशन देने के लिए अंग्रेज सरकार ने बनाया था मैंका लो इस बॉर्ड पर 18 मेने कारेमित रहा इस दोरान उसने भारत में या भारत के बारे में आध्यन करने का प्रयाज भी किया था वह अपने अंग्रेजी भाषा को विश्व की महान भाषा करके मानता था और उसे अंग्रेजी भाषा में जो एक साहित्य था जो व्यापकता उसने देखा और वो संस्कृत और पारंपारिक भाषा में जब देखा तो उसको वो स्विकारा नहीं गया और वो भारती साहित्ये को अत्येंत घ्रुणि दुरुष्टी से देखता था और भारती साहित्ये को घ्रुणि दुरुष्टी से देखने के कारण भ मैकलो ने क्यों भारती शिक्षापद्धित को ध्वस्त किया कैसे किया तो उसके पीछे उसके मानसिक्ता क्या थी उसका अंग्रेजी भाषा या अंग्रेजी साहित्य के प्रती आंकार युक्तदुरुष्टी कैसे थी और अंग्रेजी साहित्य को आवान देने वाला और उससे भी कई प्रगल्ब और प्रगत ऐसे साहित्य को देखने के बाद उसके मन में इरशा कैसे निर्मान होई थी यह सब जानने के बाद उसने यह शड़ेंत्र क्यों किया वो हमें ध्यान में आ सकता है मूलता यह जो मेकलो नाम का प्राणी है वो भारत में कभी आना ही नहीं चाहता था क्योंकि वो भारत से एक तरह से गुरुणा ही करता था परन्तु जब उसके मन में धन का लालच उबरा और उसे ऐसी वेवस्ता हुई कि भारत में आने से उसे अधिक धन या धन का आय होने की सम्माव नहीं थी तो उस धन के लालच में वो भारत में आया था मेकाले अपने मन की जो बाते थी वो अपने बहन को बार बार बता था और वो मन की बात बताने के लिए उसने नियमित पत्र लिखन करके अपने बहन को आउगत करा था तो उसका जो भांजा था सर जॉर्ज ट्रेविलियन जॉर्ज ट्रेविलियन ने बाद में जो मेकावले ने अपने बहन को पत्र लिखे थे उस पत्र को संकलित करके पत्रों के आधार पर उसने Life and Letters of Lord Macaulay इस नाम का एक पुस्तक ही प्रकाशित किया था इस पुस्तक में से एक पत्र में Lord Macaulay ने अपने बहिन को लिखा था कि वर्तमान में मैं अभी केवल प्रतिमास यहने हर मेहना 200 पॉर्ण से अधिक नहीं कमा पा रहा हूँ जबकि मैं इस तरह का जीवन जीना चाहता हूँ उसके लिए मुझे कम से कम 500 पॉर्ण तो चाहिए यहने मैं कलो कि जो महत्वा कांशा थी कि वो ऐसा जीवन जीना चाहता था कि उसका जीवन एशो आराम से हो एक राच परिवार के जैसा हो और वो जीवन यापन करने के लिए उसको कम से कम 500 पॉर्ण जो ब्रिटिन का चलन है तो 500 पॉर्ण प्रती महा उसका अगर आय हो तो वैसा जीवन जी सकता था मगर वर्तमान में केवल 200 पॉर्ण ही वो जी कमा रहा था और इसके लिए उसको मन में खंत था कि मैं वैसा जीवन नहीं जी पा रहा हूँ वह लिख रहा था कि my political outlook is very gloomy a schism in the ministry is approaching in England I see nothing before me for some time to come but poverty, unpopularity and the breaking of old connections ऐसे अपने विचार वेक्त करते वे उसने उस कुस्तक में अपने बहन को लिखा था और तभी वह लिखता है कि ऐसे गटना गटी जिससे जीवन का मेरा सारा परिद्रुष्य ही बदल गया British Parliament ने जो एक नया बिल पास किया था उसे नया इंडिया बिल ऐसा कहा जाता था उसमें Supreme Council of India में Law Member का एक नया पदुनों ने मनोनित किया था बनाया था और जिस पर ऐसे ही व्यक्ति की नयूक्ति की जानी थी जो ना तो East India Company का करमचारी हो ना उससे वो संबंदित हो और जब ऐसा उसका प्री रिक्विजिट आया तो यह Law Member का सदे से बनने का प्रस्ताव Lord Macaulow के सामने आया और Law Member के पत के लाब बताते हुए Lord Macaulow बहन को अपने पत्र में लिखा था कि यह Law Member बनने से मुझे अभी बहुत इज़त मिलेगी मेरा अभी जो इनकम है उससे कई अधिक पैसा मुझे अभी मिलेगा Law Member की जो तनका थी वो पूरे 10,000 पौंड प्रतिवर्श है यह यह अठासो बीस बाइस की अगर बात है तो उस समय भारत के एक वेक्ति की आया अगर पाच रुपए हो तो उसके 8-10 लोगों के परिवार का जीवन यापन अच्छा हो सकता था जिसके पास 100 रुपए अगर धन है तो उस समय के अमिर लोकों में गिना जाता था उस समय 10,000 पौण प्रतिवर्ष यहने अवसतम 800 से अधिक पौण प्रतिवर्ष माह उसका इंकम था यहने इंगलेंड भारत में किस तरह से लूट कर रहा था और उनकी जो निविक्त लोगों को कितनी तंखा वो दे रहा था तो कितने मात्रा में भारत में लूट हो रही थी उसका भी प्रमाण इसे हमें मिलता है लौर्ड मेकाले अपने बहन को लिखता है कि जब मैं 49 वर्ष का हो जाऊंगा और मेरे जवान उम्र में ही मैं जब वापस इंगलेंड आऊंगा तो मेरे पास 30 हजार पॉंड खर्च करने के लिए होंगे और वो आगे अपने मन की बात अपने बहन को बताते हुए लिख रहा है कि मैं सारी जिंदगी ऐसी शांसे रहूंगा जैसे कोई राजकुमार रहता है और मज़ेदार तो बात यह है कि मुझे इंडिया में जाना तो है परन्तु वहाँ कोई मेहनत का काम भी नहीं करना है आराम से बैठे बैठे शाही काम करना है बस यही जो लालस था धन का वही लौर्ड मेकले को उस समय इंगलंड से भारत में ले आया था अन्यता उसको भा 1834 में जब वो भारत में आया तो भारत में आने पर उसने Committee of Public Instruction का भी उसे अद्देख्शन बनाया गया इस कमिटी को यही तै करना था कि जो रुपया शिक्षा पर खर्च करने का आदेश ब्रिटिश की संसद ने कंपनी को दिया है वह किस प्रकार के शिक्षा पर कंपनी खर्च करना चाहिए वह उन्हें तै करना था कि इस कमिटी में दस सदेश्य थे जो स्थानिय भाषा में संस्कूरूत या अरभी फारसी में शिक्षा या अंग्रेजी भाषा में शिक्षा के विवात के दुरूष्टी से पाच-पाच के खेमों में बटे हुए थे यहने द यह जो विवाद था उसको सुल जाने के लिए मैच能 ने क्या किया अपना एक वृत्तांश बनाया है मिनिट्स ओफ मेटिंग बनाये और उसने दो फर्वरी आटरा सो पैतीस को अपने मिनिट्स ओफ मेटिंग गवर्णर जरनरल को पेश किया और गवर्णर जरनरल ने गौवर्णर जनरल उसमें विलियम बेटिंग था उसने उसको स्विकार कर लिया और उसमें लॉर्ड मेकाले ने अपना जो पक्ष था वो अंग्रेजी शिक्षा के पक्ष में दिया था और वह गौवर्णर जनरल ने स्विकार कर भारत में शिक्षा का माद्यम अंग्रेजी अर्थ भारत में हो गया था कि अंग्रेजी बोलना अंग्रेजी अकबार पढ़ना यूरोप से आने वाला ग्यान मिग्याने वो सीखना उसके उपर अमल करना अंग्रेजों का गुणगान करना अंग्रेजों का बड़तपन करना यही अंग्रेजी शिक्षा भारत में अभी प कोने कोने में हर क्षेतर में घुमा हूँ मुझे भारत में एक भी विक्ति ऐसा नहीं दिखाई दिया जो भिकारी हो जो चोर हो लॉड मैकालो प्रिटी संसद में कहता है कि इस देश में मैंने इतनी धन दौलत देखी है लोगों के इतने उच्चे चरितर के आदर्श देखा ह है लोगों में इतने गुणवान मनुष्य मैंने देखे है कि मैं नहीं समझता कि हमारी वर्तमान क्षमता में हम इस भारत को जीत पाएंगे इस भारत के नागरी को उपर राच कर पाएंगे हमको अगर भारत में राच करना है भारत को जीतना है तो इनकी जो रीड की हड़ी है वो जो इनकी आध्यात्मिक और संस्कृतिक विरासत है इसको जब तक हम तोड़ के नहीं देते हैं इसको जब तक हम नश्ट नहीं करते तक हम यहाँ पर पाव जमाना मुश्कील है और इसलिए मैं ब्रिटिश के संसत में यह प्रस्ता हो रखता हूं कि हमें भारत की इस पुरानी और पारंपारिक शिक्षा व्योस्ता को उनकी संस्कृति को बदर डालने के लिए प्रयास करने होगे क्योंकि अगर भारति ऐसे सोचने लगे कि हमारी पारमपारिक शिक्षा और संस्कृति के उपर यह जो विदेशी और अंग्रेजी संस्कृति और शिक्षा पद्धती है वह हमसे अधिक अच्छी है उनके चीजे या वो जो बना रहे है वो चीजे हमसे अधिक बहतर है तो भारती लोग अपने आत्मगवरो अपने आत्मसंद और अपने संस्कृति को ही बुलने लगेंगे, अपने संस्कृति को ही गलत या हिन बनाने लगेंगे, और उस समय वह हमें जैसा चाहिए, वैसे वो बनेंगे, और अगर ऐसे होता है, तो संपुर्ण भारत हमारा गुलाम बनेंगा. सार सोरुप में मैकलो ने यही कहा था, कि भारतियों के मन में अपनी स्वशिक्षा पद्दति, स्वशंस्कृति, कि अपनी परंपरा के विशय में इंफिरिटी कॉंप्लेक्स क्रेट करें, और ऐसे वातरन बना है कि जो पाश्यत है, अंग्रेजी का जो है, वो सब अच्छा ह ऐसी भावना उनके मन में जागरुत हो जाए, तो अगर भारतियों अंग्रेजों के वैचारी गुलाम बन जाते है, तो उसके माध्यम से संपुर्ण भारत अंग्रेजों का गुलाम बन सकता है, तो संग्षिप ने उसने वो जो कहा था वो अंग्रेजी में मैं संग्षिप में कहना चोंगा कि वो लिखता है I have traveled across the length and breadth of India and I have not seen one person who is beggar who is thief such wealth I have seen in this country such high moral values people of such caliber that I do not think we would ever conquer this country unless we break the very backbone of this nation which is her spiritual and cultural heritage and therefore I propose that we replace her old and ancient education system, her culture for if the Indians think that all that is foreign and English is good and greater than their own they will lose their self-esteem their native culture and they will become what we want them a truly dominated nation अगैने कितने दूरतता से भारत के संस्कृती परंपरा शिक्षा पद्द्दि को निष्ट करने का प्रस्ताव खुले आम ब्रिटिश हंसद में रखा है और वो रखते समय भारत के गौरों के संदर में उसने जो बत है कि मैंने यहां का विक्ति कैसा है वो चोर नहीं वो गरीब नहीं वो शिक्षित है उसका चरित्रा आदर्श है भारत की संस्कृतिक विरासत कितनी थोर है तो दोनों बाते उसने एकी समय संसद में रखी है मगर हमारा यह दुरभाग्या है कि संसत में डॉक्यमेंटेड जो फैक्ट है बिटिश लैबरेड़ी में जो खुले आम यह जो फैक्ट्स और तत्य रखे गए है तो 1947 के बाद जो भारत को शासन और प्रदान मंत्री और मंत्री मंदल या सरकारे मिली है उन्होंने इस तत्यों को भारत में लाकर उनके शेडेंटरों का परदाफाश नहीं किया भारत को कैसे उन्होंने गुलाम बनके रखा है उनके नीती नियमों को परदाफाश नहीं किया और उनी की नीती परंपरा को जारे रखके भारत को गुलाम बनाने का जो प्रयास किया है तो गोरे अंग्रेज से ज़्यादा अगर इस देश का नुकसान किसी ने किया है तो वो 1947 के बाद इस देश में सत्ता पराने वाले काले अंग्रेज होने किया है है और इसके तथ्य हमें माननिय धर्मपाल जी के स्जट्रत्य है और मिलते हैं कि आपने लोगों के ज्वाड़ा समय आजबरों को ने समझने कि आवश्छक्ता है कि अब इसके बारे में कुछ विवाद चल रहा है कि यह जो भाषण के अंश है या किसी तथे के आधार पर सिद्ध नहीं होते हैं और उसके लिए यह भी कहा जाता है कि प्रक्तिक्ष में मैकाउले तो फरवरी 835 में भारत में ही था और उसके पूर्व भारत की कभी कोई उसने यात्रा भी नहीं की थी उसने दो फरवरी 835 को ब्रिटिश पार्लियामन में यह भाषण ही नहीं दिया था तो इन सब बातों के विवात को देखकर यही सिद्ध होता है कि अंग्रेजों को अंग्रेजों की यही आदत है कि वो समाज में भ्रह्म भहलाकर सच्चे को छिपाना और शेदेंतर पूर्व पारंबारिक विग्यान में जो शोद लगे थे वो अरब से जब अंग्रेज के ग्रेटीशा यूरोप में गए थे तो भारत के सभी जो विग्यान के शोद है वो स्वयम के नाम पर उन्होंने प्रकाशित करके पुरा श्रेय लिया था भारत की संपत्ति लूट कर तो लेके करते ही है तो हमें बात समझ में लेने के आवश्यक्ता है कि यह वाक्या उसने भारत में किसी जो उसने मिनिट्स ओप मेटिंग या जो वह यहां पर आवाल बना के ब्रेटिश में भेजता था तो उसमें लिखकर भेजी हो और बात में अंग्रेजों ने वो के आवश्यक्ता है कि मैं कहलो केवल भारत से ने तो भारत की संस्कूरती भारत का सहित्य भारत की पारंपारिक शिक्षा वेवस्ता सभी से वो अत्यन्त घुरुणा ही करता था मैकवले की जीवनी में लेकक ट्रेविलेन ने यह भी लिखा है कि 1835 में भारत का एक नया जन्म हुआ था और जिसे एक नया भारत करके उन्होंने संभोदित किया था यह नय भारत में उसकी प्राचीन सब्व्यता की आधार शिलाय हिलने लगी उसके प्रसात के जो स्थम्ब थे वो एक-एक स्थम्ब एक-एक करके धहने लगे थे ऐसा स्पष्ट इस पुस्तक में ट्रेविलेन ने लिखा है भारतियों और इंग्लेंड के लोगों के नयतिक गुणों के संबन में मैकावले की जो विचार 10 जुलाई 1833 के हाउस ओफ कॉममन्स में जो दिये गए भाशन में है उसमें स्पष्टता से देखे जा सकते है उसमें मैकावले ने कहा था इंग्लेंड का तो सामान्य विक्ती भी बहुत अधिक बुद्धिमान और सद्गुणी विक्ती है जबकि भारत के लोग असब्य है जंगली है गवार है लोबी है दगाबाज है और अन्दविश्वासी भी है क्या इनी को उच्चन नेतिक मुल्ले कहते हैं मैकावले ने तो भारतियों को सब्बे बनाने के लिए अंग्रेजी शिक्षा देना यूरोपिय ग्यान विज्ञान सिखाना नेतिकता में अंग्रेजी बनाना अंग्रेज बनाना यह इंगलन का परंदाइत्व है ऐसा मैकाव अंग्रेजों ने कहा था और इसी आधार पर उसने भारत में ताना शाही के शासन की वकालत भी किया था यहने एक तरह से वह मसिया बनकर एक रेने सा भारत में रेने सा करने के संदर में वह विचार रख रहा है और वह भारत पर बहुत उपकार कर रहा है भारत को वह बहु स्पष्ट दिखता है। उसका जो कहना है वो कह रहा था, what is the best mode of securing good governance in Europe? The merest smatterer in politics would answer representative institutions. In India, you cannot have representative institutions. But she may have the next best thing, a firm and impartial despotism. East India Company भारत में केवल लोट मार करने और इस देश को भिकारी बनाने के लिए आई थी. सन सोला सो में जब वो कमपनियां आई थी, उस समय के आर्थिक सिती का जो फ्रांसे सियातरी बर्नियर ने अपने शब्दों में वरणन किया है। तो यह फ्रांसे सियातरी लिखता है कि हिंदुस्थान एक यह ऐसा गड़ा है, जिसमें संसार का अधिकांश सोना और चांदी या जड़ जावार या जो बहुमुल्य धातु है, वो चारों तरफ से आने के तो आनेक रास्ते हैं और आकर यह जमा तो होता है, मगर इसे बाहर निकानने का एक भी रास्ता भारत में नहीं मिलता। याने प्रश्चिमी जो अभ्यास्त भक्या प्रवाश्य भारत में आ रहे हैं, उनकी दुरुष्टी क्या है हमारे तरफ देखने की, तो वो हमारे धन और आर्थिक विरास्त को यह देख रहे हैं, और वो बाहर लेकी जाने के बारे में कोई रस्ता नहीं दिख रहा है, वो विवंचना भी प्रगट कर रहे हैं, तो फ्रांसीस ही जो यात्री है उसके कहने से भारत के आर्थिक स्थिति क्या है वो हमें पता चलती है, परन्तु मेकवले के समय का भारत ऐसे नहीं था, मेकवले का समय जब 820 के आसपास या 35-35 में जब वो आया था, उस समय ये इस इंडिया कमपनी भारत का सारा सोना चान्दी लूट कर भारत से इंग्लेंड ले गई थी, और अब तो करीब-करीब वो अपना कारोबार समेटने की सिति में आया थी, कमपनीों के कुछ गलत नीतियों के कारण, एक और तो उनके उद्योग धंदे चौपट होते जा रहे थे, और दूसरी तरफ भारत में उस समय बार-बार अकाल आने से, बड़े संकट के चपेट में भारत आ रहा था, सन 1769 से लेकर 1773 तक के बंगाल में ऐसे अकाल पढ़ चुके थे, जिसमें एक करोड से अधिक लोग भूके ही मर गए थे, सन 800 से लेकर 1825 के दर्मेन, पाज बार ऐसे अकाल पढ़ चुके थे भारत में, तो इन अकालों के कारण East India Company का जो राजस्व था, इंकम था, वो अत्यनत निचलेस तरफ पे घड़ गया था, तो उस कंपनी के जो इंग्लेंड में जो शेहर थे, वो भी लुड़त दे थे, मैं कालों ने इस पश्चर शब्दों में घोशना करके नहीं, परन्तु अप्रत्यक्ष सरकारी तर्फ देकर भारत की शिक्षा पद्दती को, शिक्षन पद्दती को नश्ट करने का काम किया, उसने पहले तो यूरोपिय ग्यान विग्यान को स्रेश्ट बताया, फिर उसकी भारती सहित्य से तुलना करते हुए का कि, यूरोप के लैबरी की एक अकेले शेल्प में जितना उच्चे सहित्य है, उतना भारत और अरब की संपुर्ण सहित्य को मिला कर भी नहीं हो सकता है यहने कितना स्वारती था और तुलना कितनी अयोग्य किया था वो भी हमें पता चलता है, भारती है सहित्य की सांस्कुर्द इविरा सब कितनी प्रगल्व है, मुझे लगता है कि भारत का सब सहित्य किया जाया, तो संपुर्ण इंगलन के लोगों के घर के शेल्प पूरे बार जाएंगे आज की स्थिती में भी ऐसी भारत के साहित्य की स्थिती थी, अंग्रेजी सरकार ने मेकवले की जो डौनवर्ड फिल्ट्रेशन थेरी थी, उसके तहर भारत समाज के एक वर्ग को पूर्ण ता अंग्रेज बनाये, उस अंग्रेज बनाये एक पूर्ण वर् स्थापित किया था और बड़े पैमाने पे वे इस मार्द्यन से नियंकरण स्थापित करने में सफल भी होए थे आज भी आप देखेंगी कि हमारे देश में अंग्रेजी बोलने वालों को बहुत उच्छो कोटी का विद्वान समझा जाता है भलाई वो कितना मुर्खता प्रुण भात क्यों ना करे और हमारे मात्रु भाषा में कोई विद्वान चाहे कितनी भी विद्वता प्रुण भात करे वो अंग्रेजी समझने वालों के तुलना में कमजोरी समझा जाता है यह वर्तमान आज भी सुतंतरता के बाद सत्तर वर्ष के बाद भारत में हेज इस्तिती है तो मानस्री गुलामगरी की जड़े कितनी अंदर तक वे डाल कर गए हैं वही हमें समझ में आता है और यही जो सोच है वो अंग्रेजी शिक्षा ने हमारे भारत में विकसित किया है और अंग्रेजों का यही उद्देश था अंग्रेजी शिक्षा को भारत में स्थापित करने का और भारती शिक्षा पद्धती को नश्ट करने के पीछे आज इसी की वज़े से पाश्यत्य शिक्षा की वज़े से पारमपारिच शिक्षा को ध्वस्त और विद्धूस करने के वज़े से आज भारत का प्रत्यक नागरी, खुद को ही हीन, कानिष्ट और छोटा समझ कर पाश्यत्य और अंग्रेजो को वो बड़ा मानकर एक न्यूने गंड़ता में इंफिरिटी कॉंप्लेक्स में रह रहा हैं आज यह जो गुलाम गिरी है पास्षात्य विचारों की पास्षात्य संस्कृति की या पास्षाओं के पास्षात्यों के महिमा मंदनों की जो गुलाम गिरी है उस गुलाम गिरी से मुक्त होकर सही मायन में शुराज्य का निर्मान करने के लिए हम सब को एकत्रित आना होगा, अभियान चलाना होगा, अपनी स्मृति के ऊपर चड़ेवी धूल को हटाना होगा, ओल इस गोल्ड पुरातन के तरफ वापिस हमें इल्टा प्रहुस करके जाना होगा, और यही भारत के उ हिंदुराष्ट्र बनकर स्वंपुर्ण विश्व को वसुदेव कुटुम्वम बनाने के तरफ यह एक पहला और बड़ा कदम साब विदोगा ऐसे मुझे लगता है। मैं भगवान स्रीकुटने के चर्ण में यही प्रार्तना करूंगा कि अभी है जो हम उद्देश को विचार किये कि भारत यह विश्व गुरू बने भारत यह हिंदुराष्ट्र बनकर एक वसुदेव कुटुम्वक्यम के विचार को लेकर पुरे विश्व में जाएं। इस हमारे देव को पूरुन करने के लिए भगवान आप हम सभी धर्म प्रेमियर आश्टा प्रेमियों के माद्यम से कारे करें और यह देव प्रार्तव करने के लिए हमें आशिरवाद दें। यहीं प्रार्तना करते हुए मैं अपने मानी को विराम देता हूँ, नमस्कार. सद्गुरु डॉक्टर पिंगले जी, आपने अभी जो जानकारी हमें दी है, तो सभी दर्शोकों को यह सपष्ट हुआ होगा, यह जो मैकॉले था, इस मैकॉले के कारण, आज हमारे भारतिय व्यवस्था का, भारतिय, हमारे देश का, हमारे गुरुकुलों का, और हमारे आश्टर से, धर्म से, हम सभी दूर हो गए है, तो यह जो गलत कारे जो किया है, यह मैकॉले ने किया था, और इसके बारे में पूरी जानकारी आज हमें यहाँ पर मिली है, मैं सभी से निवेदन करना चाहूँगा, यह सच्चाई, अधिक से अधिक लोगों तक पहुचान पड़ेगा, उसने किस प्रकार से घिनोना कार्य किया है, यह लोगों तक हमें पहुचाने का प्रयतन करना पड़ेगा, तो मैं सभी दर्शकों से आभान करता हूँ, और साथ ही यह विशे सुनते समय, यदि आपके मन में कुछ शंका हो, कुछ आपके मन में प्रश्न हो, त अपने चैट बोक्स पर लिख कर दे सकते हैं, आपके कोई सुझाओ भी हो, तो आप अवश्य हमें दे, ऐसे मैं आप सभी से निवेधन करूंगा, भगवान श्री कुछन जी की कुरूपा से आज का धर्म समवात का यह कारे क्रम यही पर संपन्न हुआ, ऐसे मैं घोशित कर तामिन, नमस्कार ठीक की की कीशुआ किया है essaी यहीं। वी ठामिन 김ों की का फार्म कीश… और भी हो, यहीं दे पताम से निया जी हमें वे वी को अन। पर संपन्न हूदित की का यही। आट